आंवले की चटनी बनाएँगे तो आंवले की चटनी बनाने के लिए लिए हैं धनिया की पत्ती, खूब सारा धनिया की पत्ती है, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च, इसमें आंवला तो है नहीं, बिना आंवले की चटनी कैसे बनेगी भाई? तो ये ले लिए आंवला, एक और ले लेते हैं। तो इतने आंवले की हम बनाएँगे चटनी तो इसको हम कट कर लेते हैं। आंवले को खाने के ना बहुत सारे तरीके हैं फ्रेंड, और किसी भी तरीके से हमें आंवला खाना चाहिए। आंवला खाने से हमारे जो पेट है वो भी सही रहते हैं, वेट लॉस होता है। हाँ तो कोई आ गया था फ्रेंड, दूध वाले भैया आ गए थे। ये दूध आ गया है हमारा और बनेगा चाय। तो बस आंवले को ऐसे सारे आंवलों को कट कर लीजिए। और फ्रेंड ये आंवला ज़रूर खाना चाहिए। एक आंवला सौ बीमारियों का काल है कहिए तो। मैं तो खूब आंवला का सेवन करती हूँ। बहुत ज़्यादा हार्ड होता है और जब इसे फ्रिज में रख दिए हैं तो ये और ज़्यादा हार्ड हो गया है। चलिए मैं इसे कट कर लेती हूँ। सारे आंवले कट हो गए हैं। अब इसमें हम ये लहसुन, अदरक, हरी मिर्च, हम थोड़ा तीखा बना रहे हैं फ्रेंड, और ये खूब सारा धनिया की पत्ती। आप पुदीना की पत्ती भी ले सकते हैं, पर मेरे पास पुदीना नहीं थे। और ये नमक। बस इनको बिना पानी के पीसेंगे। मैं पीस लेती हूँ।
सो फ्रेंड, बन गया ये हमारा आंवले का हरा भरा चटनी। देखने में कितना खूबसूरत लग रहा है। तो आप इसे किसी प्लास्टिक या कांच के कंटेनर में इस तरह से स्टोर करके कम से कम पंद्रह बीस दिन तक के लिए फ्रिज में रख सकते हैं। और आजकल ठंडियाँ हैं तो आइए कम से कम महीने भर भी आपकी ख़राब नहीं होंगी और तीन चार दिन तक तो आप इसे बाहर भी रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होंगी। और आप इसे पूड़ी, पराठा और दोपहर के लंच में अगर ये चटनी आपकी थाली में है ना तो यकीन मानिए आपके खाने का जायका इतना इस चटनी से बढ़ जाता है कि आपकी थाली में एक दाना चावल का छुटने वाला नहीं है। तो ज़रूर आप ये चटनी एक बार ट्राई करिएगा। अभी तो मार्केट में आंवला इतना ज़्यादा मिल रहा है और आज संडे है तो आप लेकर के आइए ये आंवला और इसकी चटनी एक बार इस तरह से बना करके खाइए। तो फ्रेंड ज़रूर बनाइएगा और खाइएगा। और अगर आपको आज की मेरी छोटी सी ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट।